Hello friends, my name is Robin and you are watching Robin Mehta YouTube channel. तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि आप Google Business Profile के लिए ऐड किस तरह से रन कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि Google Business Profile जो आपकी रहती है वो थ्री जो थ्री मैप पैक है, जो लोकल मैप है, वहाँ पर आपकी जो प्रोफाइल है वो दिखाई देती है। मतलब ऑर्गेनिक सर्च के अंदर ही, जैसे अगर मैं सर्च करता हूँ कि डेंटिस्ट नियर मी, तो मुझे जो तीन बिजनेसेस दिखाई देते हैं तो वहाँ पर वो स्पॉन्सर्ड के नाम से दिखाई देती है। अब यहाँ पर एक चीज़ सबसे पहले ये समझ मैं आपको दिखाऊंगा कि वो ऐड किस तरह से दिखाई देती है। ठीक है, हम दो तीन कीवर्ड सर्च करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये समझ लेना ज़रूरी है कि जब Google Business Profile के लिए आप ऐड रन कर रहे हैं तो आपकी ऐड गूगल ऐड के थ्रू ही चलेगी, लेकिन इसमें आप सीधा डायरेक्टली Google Business Profile से भी ऐड रन कर सकते हैं। आपको गूगल ऐड पे जाकर वहाँ से ऐड रन करने की ज़रूरत नहीं है। वो प्रोसेस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपको लग सकता है अगर आपने पहले गूगल ऐड के थ्रू ऐड रन नहीं की है। देखिए, Google Business Profile पे जब आप ऐड रन करते हैं तो आपको गूगल ऐड पे जाने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि वो गूगल ऐड पे ही रीडायरेक्ट होगा, बट अगर आप डायरेक्टली गूगल ऐड के थ्रू ऐड रन करते हैं तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपको लग सकता है अगर आपने पहले गूगल एड्स के थ्रू ऐड रन नहीं की है। यहाँ पर एक थोड़ा सा जो डाउट है वो भी रहता है, वो ये रहता है कि देखिए, एक तो है गूगल my business की जो ऐड रन करने का है, दूसरा है गूगल लोकल सर्विस एड्स। अभी ये एड्स जो हैं वो जीएमबी या जीबीपी प्रोफाइल एड से थोड़ा सा अलग हैं। ठीक है, इसके बारे में हम पहले की वीडियोस में बात कर चुके हैं, जो Digital Marketing और ऐसे न्यूज़ की वीडियोस हैं उसमें काफ़ी मैं बता चुका हूँ। तो इसको रन करने के लिए आपको इस यूआरएल पे आपको जाना पड़ेगा। आप गूगल पे सर्च करेंगे तो ये फर्स्ट यूआरएल आपके सामने आ जाएगा, तो ये आपको यहाँ पर लेके जाएगा। अब जब यहाँ पर आप गेट स्टार्टेड करेंगे तो आपको यहाँ पर देखना होगा कि क्या ये एड्स आपके एरिया में अवेलेबल हैं या नहीं है। तो ये यहाँ पे इसमें इस ऐड में ख़ास बात क्या रहती है कि गूगल गारंटीड लिखा रहता है। ठीक है, अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं कि जो लोकल सर्विस ऐड है वो किस तरह से दिखाई देती है, वो कुछ इस तरह से गूगल गारंटीड लिखा रहता है। तो फिलहाल हम इस ऐड की बात नहीं कर रहे, हम Google Business Profile की ऐड की बात कर रहे हैं, क्योंकि इसमें अगर हम कंटिन्यू पे जाएंगे तो यहाँ पर जो है हमें आ, चेक करना पड़ेगा कि क्या ये हमारे एरिया में है या नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये इंडिया में अभी तक अवेलेबल ही नहीं है, तो इसको हम नहीं कर रहे, ये सिर्फ बताने के लिए था कि ये थोड़ा सा डिफरेंट चीज़ है। ठीक है, तो अभी हम इसको बंद कर देते हैं। अब हम बात करते हैं, ये मैंने एक डेमो Google Business Profile बनाया है, इसके ऊपर हमें एडवर्टाइजमेंट करना है, मतलब कि इसकी एड रन करनी है, तो वो कैसे रन करेंगे। तो अभी मैं एक बार गूगल पे ये सर्च करके देख लेता हूँ डेंटिस्ट या कुछ भी कि वहाँ पर ऐड आ रही है या नहीं आ रही है।
तो देखिए अभी मुझे लाइव वो ऐड कोई ऑप्शन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब हमारे इस आसपास के एरिया में कोई ऐड रन नहीं कर रही है, बट मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये जैसे मैंने यहाँ पर IELTS training in Chandigarh search किया तो अभी ये जो रिजल्ट है ये ऑर्गेनिक है। इसी तरह से मान लीजिए ये ये वाली जो ऐड है इसके ऊपर स्पॉन्सर्ड लिखा रहता तो ये जो एक तरह से हमारी हो जाती पेड ऐड। तीन रिजल्ट आते हैं, उसके ऊपर एक रिजल्ट आ जाता है जो हमारा कि ऐड के थ्रू हमने बनाया होता है। जैसे यहाँ पर ये आ रहा है, ये तो हमारा ऑर्गेनिक रिजल्ट है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर भी प्लेसेस के अंदर भी जो है ऐड हमारी दिखाई देती है। जैसे कि मान लीजिए ये लोकल रिजल्ट है, बिजनेस प्रोफाइल्स आ रही हैं, इसके ऊपर अगर एक रिजल्ट हमने Google Business Profile का ही दिखा दिया तो वो हम ऐड के थ्रू कर सकते हैं। अब वो काम हमने करना कैसे है, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपनी Google Business Profile ओपन कर लेनी है और आपको यहाँ पर एडवर्टाइज पे क्लिक करना है। अब इसमें आप एक चीज़ आप देख लीजिएगा कि आपको अपना जो है एडसेंस अकाउंट सॉरी जो गूगल एड अकाउंट है वो क्रिएट कर लें। मतलब सिंपली उसमें क्रिएट करना है, उसमें ज़्यादा कुछ भी आपको नहीं करना है। यहाँ पे भी आपका वो अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो ये मैंने एक पहले इसको इम्प्लीमेंट किया था, इसीलिए आप ये वाला ऑप्शन आ रहा है। अदरवाइज़ जो आप जब पहली बार इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से कुछ दिखाई देगा। ये आपसे पूछेगा कि आप अपनी किस बिज़नेस प्रोफाइल को यूज़ करना चाहते हैं। तो ये हमारी ये A B C demo dental clinic, ये हमारी बिज़नेस प्रोफाइल है, इसको हम यूज़ करना चाहते हैं क्योंकि इसी को हमने ऐड की फॉर्म में दिखाना है। तो इसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे देखिए, अगर आपका गूगल ऐड अकाउंट नहीं बना है तो वो आपका बन जाएगा इस प्रोसेस के अंदर, आपको अलग से बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर हमसे पूछेगा कि क्या आपको अपनी वेबसाइट को यहाँ पे दिखाना है या फिर आपको अपनी बिज़नेस प्रोफाइल को यहाँ पे दिखाना है। तो क्योंकि हम बिज़नेस प्रोफाइल के लिए ऐड रन कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर अपनी बिज़नेस प्रोफाइल को दिखाना है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, your business profile optimize for your ads. अभी प्रीव्यू करने का यहाँ पर आपको ऑप्शन देगा, आपकी जो बिज़नेस प्रोफाइल है उसको आप यहाँ पर प्रीव्यू कर सकते हैं। जैसे जो मैंने यहाँ पर डेमो बनाया हुआ है वो पूरा सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा। तो अगर आपको यहाँ से कुछ चेंजेस करने हैं तो आप चेंजेस कर लें, अदरवाइज़ आप यहाँ पे प्रीव्यू करके उसको देख सकते हैं। इसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब ये हमारी बिज़नेस प्रोफाइल को पूरा स्कैन करके उसका हमें एक प्रीव्यू दे देगा। तो इस तरह से हमारी वेब जो है प्रोफाइल दिख रही है। ये डेमो प्रोफाइल है, इसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैंने नहीं ऐड की थी, ठीक है, बट आप आपको अपने हिसाब से इसको फुल्ली ऑप्टिमाइज़ करके रखना है। देन हम इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमारा एडवर्टाइजिंग का गोल क्या है, क्या हमें ज़्यादा कॉल्स चाहिए, क्या हमें वेबसाइट पे सेल्स या लीड्स चाहिए, क्या हमें विजिट्स चाहिए। तो यहाँ पर आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैं इसमें visits to physical location select कर रहा हूँ, क्योंकि हमारा Google business profile ad कर के रन करने का मकसद यही है कि हमारी जो लोकेशन है वहाँ पर लोग आएँ।
तो इसके बाद हम इसको नेक्स्ट करेंगे। अगर आपका सर्विस बेस्ड बिजनेस है तो आप कॉल्स पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अभी क्योंकि हमारा सर्विस बेस्ड, मैं फिजिकल की बात कर रहा हूँ, तो हम चाहते हैं कि हमारे वहाँ पर लोग आएँ। तो अब यहाँ पर आपको हेडलाइंस ऐड करनी है। देखिए यहाँ पर जो ऐड के ऊपर लिखा आ रहा है ये बिज़नेस प्रोफाइल लिखा हुआ आ रहा है। तो अब आप यहाँ पर आवर मार्केटिंग, मतलब मैं अभी इसको चेंज नहीं कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से यहाँ पर हेडलाइंस चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बात करूँ डेंटल क्लिनिक, तो मैं यहाँ पर डेंटल क्लिनिक लिख सकता हूँ। दूसरी हेडलाइन यहाँ पर देखिए आप चेंज कर सकते हैं, ये लास्ट में आ गई हमारी, ठीक है। तो हम यहाँ पे कर सकते हैं, ये फर्स्ट चला गया, तो ये हमारा यहाँ पर हेडलाइंस ऐड होती जाएंगी, ठीक है। इसके बाद हम डिस्क्रिप्शंस ऐड कर सकते हैं। ये जो हमारी डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पर दिखाई देगी। और उसके बाद आप यहाँ पर अपना जो है फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं ताकि कोई भी आपको यहाँ से कॉल कर सकता है। अब इसके बाद देखिए अगर आप अपनी लोकेशन को भी ऐड में दिखाना चाहते हैं तो आपको ये ऑप्शन चेक करना है, और कॉल बटन अगर आपने रखना है तो फिर आपका नंबर आपको चेक करना है, आप नंबर यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद हम फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें अपने कीवर्ड्स चूज़ करने हैं। जैसे कि अगर ये डेंटल की बात है तो मैं यहाँ पर डेंटिस्ट लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर डेंटिस्ट आ गया, डेंटिस्ट फॉर चिल्ड्रन आ गया, डेंटल क्लिनिक आ गया। तो ये सारे कीवर्ड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। कीवर्ड चूज़ करने के लिए आप गूगल का कीवर्ड प्लानर यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी टूल यूज़ कर सकते हैं। आप ऊबर सजेस्ट यूज़ कर सकते हैं, सैमरश यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप कीवर्ड प्लानर यूज़ करेंगे तो वो फ्री है, उसको यूज़ करना ईजी है, ठीक है। तो वो जैसे मान लीजिए मैंने सपोज़ यहाँ पर तीन चार कीवर्ड डाल दिए, आ, तो ये मैं कुछ दो या तीन कीवर्ड यहाँ पर डाल देता हूँ। हमें सिर्फ इसका प्रोसेस समझना है। देन हम इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर एडवर्टाइज नियर एंड एड्रेस, तो ये वो जो एड्रेस है जिस लोकेशन पे हमारा फिजिकल स्टोर है, फिजिकल लोकेशन है, उसके आसपास का कितना एरिया हमें सेलेक्ट करना है। तो अगर मैं यहाँ पर 25 किलोमीटर करता हूँ तो ये 25 किलोमीटर का एरिया कवर कर लेगा। आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको स्पेसिफिक कुछ पोस्ट कोड या सिटीज़ में करना है तो आप यहाँ पर वो सिटीज़ एंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो सिटी में तो जैसे कि अगर हम पटियाला की बात करें, मैं वहाँ से इसको रन कर रहा हूँ तो वो उसका कोड आप डाल सकते हैं, या फिर अगर आपके कुछ एरियाज़ के अलग अलग कोड हैं तो वो भी आप एंटर कर सकते हैं। तो हम नियर एड्रेस वाला जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। देन हम नेक्स्ट पे क्लिक करने वाले हैं इसके अंदर। अब यहाँ पर आपको जो है ना एक बजट सेट करना है। तो यहाँ पर जो है आप अपना बजट सेट कर सकते हैं, जैसे eight twenty nine, fifteen sixty nine, three zero nine, और या फिर आप अपना कस्टम बजट भी जो एंटर करना चाहें वो कर सकते हैं। यानी अगर इतना बजट लगाएंगे डेली का तो इतने 500 से 850 क्लिक्स आपको मिल सकते हैं हर मंथ, ठीक है। तो ये पूरा इसका बजट का ऑप्शन है। देन हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। बजट की सेटिंग अगर आपका जी आपने गूगल ऐड प्रोफाइल फिर से बनाया है तो वहाँ पे भी आप कर सकते हैं, मतलब गूगल ऐड का अकाउंट आपने बनाया है तो वहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए ये पूरा ऐड का प्रीव्यू है। जो भी चीज़ें आपने यहाँ पर एंटर की होंगी वो सारी यहाँ पर आ जाएंगी, ठीक है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एक बार आप चेक कर लीजिएगा रन करने से पहले कि आपको इसमें क्या-क्या करना है। और एड्स तभी रन करेंगी जब आपका इसमें कुछ ना कुछ आपने आ, मतलब पैसा एंटर किया होगा, ठीक है। तो ये स्पेंड है, क्लिक्स हैं, लोकल एक्शन है, कॉल है, ये सब कुछ डेटा आपका यहाँ पर आ जाएगा। अभी ये पेंडिंग है, आ, ठीक है। तो अभी ये I think अभी रन नहीं कर रहा है, तो क्योंकि अभी हमने इसमें वैसे भी डाला नहीं है, कुछ भी पेमेंट नहीं डाला हुआ है और ये पेंडिंग में ही आने वाला है। तो I hope आपको इस तरह से ऐड रन करने का प्रोसेस पता चल गया होगा। अब यहाँ पर मान लीजिए आपको पेमेंट मेथड ऐड करना है, पेमेंट ऐड करना है, तो आप यहाँ पर बिलिंग के सेक्शन में पेमेंट मेथड में चले जाइएगा और वहाँ पर जाकर आप पेमेंट मेथड ऐड करके अपना पेमेंट इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो I hope आपको Google business profile ad run करने का प्रोसेस पता चल गया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।